नहीं नहीं देखिए, आबादी का तो जहाँ तक मसला है, जितने मकान ये तोड़ने की बात करें उसमें साठ से सत्तर हज़ार लोग, कुछ एरिया अगर रेलवे का है भी उसमें भी लोग सत्तर साल, अस्सी साल, सौ सौ साल से बसे हैं, तब आप लोगों ने नहीं सोचा। हमारा बार बार यही कहना है कि रेलवे को अगर जितनी ज़मीन की आवश्यकता है, पहले तो कोई आवश्यकता है ही नहीं, क्योंकि ना तो रेलवे के पास आज तक कोई प्लान था, ना उनके पास कोई अपने प्रॉपर्टी के कागजात थे, कोई नक्शा था, कुछ था, लेकिन रेलवे की लापरवाही रही कि उस जगह पर दोबारा से लोग बसे हैं।
रेलवे अतिक्रमण को लेकर अब Supreme Court पर सबकी निगाहें टिकी हुई है और इस वक्त हमारे साथ मतीन सिद्दीकी जी है, जो कि रेलवे अतिक्रमणकारियों की जो आवाज़ है और जो दस्तावेज है उनको लेकर के Supreme Court में लड़ाई लड़ रहे हैं। किस तरीके से देखते हैं, क्योंकि आज जो फैसला आना था, अब आज हालांकि तारीख नहीं लगी है, किस तरीके से देखते हैं, क्योंकि इतने हजारों लोगों का जो फैसला है वो Supreme Court पर अब जो निगाहें हैं लोगों की वो टिकी हुई है।
देखिए, एक बात तो बता दूं, आज कोई फैसला नहीं आना था। आज मुकदमे की जो थी सुनवाई के लिए तारीख लगी है, काफ़ी टाइम बाद चौदह अगस्त डेट लगी थी, उसके बाद से फिर आज डेट लगी है। इसमें यह है, अब मुकदमा अर्ली स्टेज पर आ गया है, जल्दी जल्दी इसमें सुनवाई होगी और बहुत जल्द इसका फैसला आ जाएगा। हमारा मानना यह है कि हाईकोर्ट ने जो आदेश किए थे साढ़े चार हज़ार मकानों को तोड़ने के, और बहुत एक हफ्ते का समय देकर Supreme Court ने उसका संज्ञान लिया था और हमें उस चीज़ पर स्टे मिल गया था। Supreme Court ने उसी स्टे को कंफर्म करते हुए अब इस इसे मुकदमे को अपील के रूप में दाखिल कर लिया है और अब उसकी कार्रवाई शुरू हो गई है। आज उसमें पहली तारीख थी, लेकिन इत्तेफाक है कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच थी, उसमें वो सारे जजेस बिजी थे, इसलिए अब ये वाली कोर्ट आज नहीं चल पाई है। अगली तारीख जो भी आएगी अब आज के बाद वो जल्दी मालूम हो जाएगी। और हमें इस बात की उम्मीद है कि जो Supreme Court ने जिस तरह से संज्ञान लिया था, लोगों को स्टे दिया था, तो हमें इस बात की पूरी उम्मीद है कि जो भी फैसला आएगा जनता के हित में आएगा, जनहित में आएगा। इतने सारे लोगों को बेघर करना और बेवजह बेघर करना कहीं भी न्यायोचित नहीं है, क्योंकि हम जानते हैं कि साढ़े इतना बड़ा रेलवे स्टेशन यहाँ मौजूद है पहले से हल्द्वानी में, उसके बाद चार किलोमीटर काठगोदाम का स्टेशन है, पंद्रह किलोमीटर नीचे लालकुआं का स्टेशन है, और सब जगह सारी फैसिलिटी मौजूद है। ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत ज़्यादा यहाँ ट्रेनें हैं या बहुत ज़्यादा आवागमन है लोगों का, उसके लिए कोई ऐसी आवश्यकता हो। हमने पहले भी कहा था कि दो हज़ार सात में एक बार इंक्रोचमेंट रेलवे ने हटाया था और काफ़ी एरिया उन्होंने उस टाइम भी खाली कराया था। उसी का अगर वो इस्तेमाल कर लेते तो निश्चित रूप से आज किसी जगह की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन रेलवे की लापरवाही रही कि उस जगह पर दोबारा से लोग बसे हैं। और हम यही कहना चाहते हैं कि अगर रेलवे को जगह की ज़रूरत है, जितनी भी जगह की ज़रूरत है, उतना वो अपनी निशानदेही कर लें, सीमांकन कर दें, उसके बाद जो लोग उसकी जद में आते हैं उनका पुनर्निवास कर दिया जाए और उतनी जगह वो ले ली जाए। अब ये कोई तुक नहीं है कि आप ढाई तीन किलोमीटर के एरिया में साढ़े चार हज़ार मकानों को तोड़ने की बात कर रहे हैं। तो ये तो सीधी सी बात है कि कहीं ना कहीं पॉलिटिकल स्टंट है और कोई भी इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करेगा। मैं तो ये जानता हूँ कि मानवता के नाते जो लोग भी जानते हैं, अपनी जमा पूंजी से जो भी व्यक्ति अपना एक छोटा सा घर भी बनाता है तो उसकी एक ईंट भी गिरती है तो उसे उसका दुख होता है। तो जो लोग इस काम में लगे हैं या जिनकी मंशा यह है टूटना चाहिए, वो एक बार अपने दिल पर हाथ रख कर देखें कि अगर उनके घर की एक दीवार या कोई खिड़की या दरवाज़ा ही तोड़ा जाए तो कितनी तकलीफ होगी। और जिसने पूरी ज़िंदगी की कमाई अपने मकान में लगाई होगी, उसके आप मकान के तोड़ने की बात कर रहे हो, तो निश्चित रूप से इसका विरोध तो होगा ही होगा, लेकिन हमें Supreme Court से पूरी उम्मीद है, सुप्रीम पावर है वो सारी चीज़ों को अच्छी तरह समझते हैं। जब उन्होंने हमें स्टे भी दिया है तो हमें इस बात का भी यकीन है कि फैसला भी लोगों के हक में ही आएगा।
अगर पूरी बात की जाए जो जनसंख्या है यहाँ पर टोटल कितनी जनसंख्या है और साथ ही जो दस्तावेज है वो भी कई लोगों के पास अपने दस्तावेज है, ज़मीनों के कागज़ जो है, मकानों के जो कागज़ है, उनके अपने जो पक्के दस्तावेज भी यहाँ पर देखे जाते हैं।
नहीं नहीं देखिए, आबादी का तो जहाँ तक मसला है, जितने मकान ही तोड़ने की बात करें उसमें साठ से सत्तर हज़ार लोग अफेक्ट होते हैं उससे। और जहाँ तक दस्तावेजों का सवाल है, बहुत लोगों के पट्टे हैं, लीज है, फ्री होल्ड है और शत्रु संपत्ति है, बहुत तरह के लोगों के पास कागजात हैं। और फिर उसके अलावा भी अगर चलिए हम कुछ एरिया अगर रेलवे का है भी, तो उसमें भी लोग सत्तर साल, अस्सी साल, सौ सौ साल से बसे हैं, तब आप लोगों ने नहीं सोचा। और हम यही कह रहे हैं कि फिर भी फिर हमारा बार बार यही कहना है कि रेलवे को अगर जितनी ज़मीन की आवश्यकता है, पहले तो कोई आवश्यकता है ही नहीं, क्योंकि ना तो रेलवे के पास आज तक कोई प्लान था, ना उनके पास कोई अपने प्रॉपर्टी के कागजात थे कि कोई नक्शा था, कुछ था। ये तो एक बेवजह की बात थी। एक सीधी सी बात है कि इनलीगल माइनिंग के लेकर एक व्यक्ति हाई कोर्ट गया, उसमें उन्होंने कह दिया पीआईएल वाले ने कि साहब यहाँ चोर जो चोरी करते हैं, इनलीगल माइनिंग करते हैं, वो यहाँ बसते हैं, तो उनके पकड़ने की जगह, इनलीगल माइनिंग रोकने की जगह ये आदेश कर दिया कि इन लोगों को यहाँ से हटा दो। तो ये गलत सा एक अच्छा सा आदेश नहीं था। तो हम यही कह रहे हैं कि फिर भी अगर ऐसी कोई बात है, कहीं ज़रूरत है ज़मीन की, तो बिल्कुल लेनी चाहिए, लेकिन उन लोगों का पुनर्वास होना चाहिए।
तो कहीं ना कहीं इनका साफ तौर पर यही कहना है, जो पिछले लंबे समय से कुछ लोग जो है वो साठ, सत्तर, अस्सी वर्षों से यहाँ पर लगातार निवास कर रहे हैं, लेकिन उस समय ना तो सरकार को और ना रेलवे विभाग को इन ज़मीनों की चिंता हुई और ना ध्यान दिया। और इसके अलावा अगर बात करें तो और क्या, क्योंकि आपको लगता है कि इस विषय में और क्या होना चाहिए?
नहीं, हम तो यही कह रहे हैं कि सरकार भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, मोदी जी और योगी जी और धामी जी सबकी बहुत इस टाइम वाहवाही है। इनका एक सारी बात है कि सबका साथ, सबका विकास, सबका सम्मान की बात ये करते हैं। मोदी जी का बयान था बहुत बड़ा 2019 के चुनाव से पहले कि 2022 तक हर व्यक्ति के को पक्का मकान देखना चाहते हैं। तो हम तो ये कह रहे हैं जिन लोगों के पक्के मकान है उन्हें तोड़कर आप टेंट में लाना चाहते हो। हम तो यही कहते हैं जब रामलला को आप टेंट से उठाकर इतने बड़े भव्य भवन में लाए हो, भव्य मंदिर आप लोगों ने बनाया है, तो इन लोगों को क्यों पक्के मकान तोड़ के इन्हें टेंट में लाना चाहते हो? हम तो ये कहते हैं इनके जिनके कच्चे मकान हैं इन्हें भी जल्द से जल्द आप पक्के मकान दो और अपनी जो भूमि आपको चाहिए वो ले ले लो।
धन्यवाद। तो इनका साफ तौर पर यही कहना है कि जिस तरीके से राज्य सरकार और केंद्र सरकार लगातार लोगों को पक्के मकान का वादा कर रही है, उसी तरीके से इन लोगों को कहीं ना कहीं बसाया जाना चाहिए और जो रेलवे को जमीन जितनी आवश्यकता है उतनी लेकर कहीं ना कहीं उन सभी लोगों के बारे में सोचने की आवश्यकता है। राहुल सिंह, हल्द्वानी।